असलानेकुम नाजरीन, गुड आप्टरून, वेलकम टू फूट डाइरीज, मैं हुझारनक सिद्वा, आपके सामने हाजर एक और एपिसोट के साथ, आज हम आपको चिकन, बोनलेस की एक बहुत ही सिंपल सी, आसान सी, वज़दार सी सबजीयों के साथ रेसिपी सिखाएंग सबसे पहले सबजीयां जो भी आपको लेनी है, अब देखे मैंने क्या लिया है, गाजर, मतर, आलू लिया है, गोबी है, और जूकिनी है, ठीक है, एक अदद जूकिनी को क्यूब्स में काट लीजेगा, सब वेजटेबल्स को अची तरह धोईएगा, पील जो करनी है, वो होने चाहिए, अब हम क्या करेंगी, मेरे पास यहां तीन कप दूद है, दूद, आधा दूद हम लेके सबजीयों को दूद में पकाएंगे पहले, सही है, सो आई नीड ऑल दोस सबजी जो पहले जाएंगी, जिसको हमें ज्यादा पकाना है, अब गाजर और जो मतर है, और शिमला मिर्च है, उसको हमें कोई इतना ज्यादा पकाना नहीं है, अच्छा, आज हमारे शो पे है, वाउच 365 की कूपान बुक्स, करांची, लाहर, इस्टाबाद, हैदराबाद, पैसलाबाद, मुलतान और पिशावर के रहने वाले हमारे जो नाजरीन हैं, जो फैन्स हैं जल्दी जल्दी आप हमें 8881 पर कोई भी सबजीयों की रेसिपीज के नाम, ठीक है, अच्छी सी कोई सबजीयों की रेसिपीज के नाम लिखके, आप जीट सकते हैं ये वाउच 365 की कोई बुक्स, अब इसमें आलू चला गया, फिर हम इसमें जुकीनी डालेंगे और गोबी डालेंगे, फूल गोबी है ये, कॉलिफलावर, इसमें हम थोड़ी सी चीनी डालेंगे, डों तिंक के मीठा हो जाएगा, डों ट्वारी, और नमक जाएगा, ठीक है, और मतर है, अब मतर को तो अविसली मैं बॉल करके ही यूज करती हूँ हमेशा, बॉल नहीं करना है आपने और अगर आपने पूरा साल फ्रीज करना है त जाएगा, बॉल नमक जाएगा, और अब फॉरन थंडे पानी में डाल दीजेगा, पानी पूरा निथार दीजेगा, और फिर आप उसको छोटे पैकेट्स में करके फ्रीजर में रख देंगे, तो पूरा साल ग्रीन रहेंगे, खराब नी होंगे, तो यह पार बॉल है यान लिदान दिस विकाज़ा, यह गोबी, आलू और सुकिनी जो है यह पहले गल जाएगा, और यह सिर्फ अगर आपको टाइम आपको बचाना है, तो यह विवन उस बॉल पोटेटोस, अचा और क्या क्या चीजे है, इसमें, दूद है, नमक है, चीनी है, और यह सबजियां है मक्षन ले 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 या फिर आप इसमें घी ले ले ले, आम गोई तो यूज घी, जीरा है सावुद, ठीक है, तेज पत्ता है, अभी सारे गरम मसालों को में एक में ही डाल देती हूँ, लॉंग और दार्चीनी है, छोटी हरी इलाइची है और तेज पत्ता है, अच्छा जी होती है, मैं कभी भी पनीर को फ्राइए नहीं करती हूँ, मुझे समहाओ वो सक्ता पनीर अच्छा नहीं लगता है, लाइक दिस क्रम्बली नाइस पनीर, सॉफ्ट वाला, अच्छा अगर आपका पनीर बहुत सॉफ्ट है, आप चाहते हैं कि क्यूब्स फ्राय हो जाएं अ अच्छा, ऐसे करते हैं कि हम नाजरीन, जब तक यहां सबजियां बॉयल हो रही हैं, एक उबाल आ जाएगा दूद में, चीनी नमक दूद और सबजियां डाल दी है मैंने, एक उबाल आ जाएगा तो हम, we'll take a break, breaks वापिस आएंगे, तो फिर हाओ, आभी गोईं टो जी, welcome back, देखें, दूद में मैंने और चीनी नमक डाल के, जुकिनी यानि मारू, और ये कॉलिफलार और आलू को रख दिया है, छोटे क्यूब्स कर दीजेगा, जल्दी से सबजी गल जाएगी, भाप में कॉलिफलार तो पक जाता है, एक बाइट हमेशा सबजी में मैं र रखना जरूरी है, वरना मशी सबजी तो ऐसे लगेगा, आपने बुर्ता बना दिया है, ठीक है, ऐसे नहीं करिएगा, अब इसको मैं शिफ्ट कर देती हूँ, को अलकी आच पर रख देते हैं, और इस वाले चूले पर नहम घी, को थोड़ा सा, घी डालते हैं इसके, ले ले लें, घी ले ले, वोटेवर, और जीरा है, और साबुद गरम मसाला है, और हम पेस्ट एक बनाएंगे, वह हम कैसे बनाएंगे, इसमें मैं काजू डाल देती हूँ, थोड़े से, और काजूओं को पीस्टेते हैं, यह डेकोरेशन के लिए रखेंगे, सबजियां दूद में बॉइल करने से, आप देख लेगा कितना क्रीमी सा यह बनेगा, ट्राइज जरूर करियेगा, इसकी मैं आच हलकी कर दूँगे, दूद बाहर ने आ जाए, अच्छा, मीनवाइल यहां गी पिगल चुका है, इसमें हमने साबुद जीरा डालना है, और तेज पत्ता है, यानि बेली, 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 बेली बहुत अच्छा देते हैं, लेकिन खाने को सर्व करने से पहले निकाल दीजेगा डिश में से, अब हम इसमें चोटी हरी लाइची, लॉंग और दारचीनी डालेंगे, यह हो गया, अच्छा, उसी सबजी के पैन में मैं मतर और गाजर और शिमला मिर्च भी डाल देते हूं, ठीक है, समझ आ रही है ना, बहुत ही असान है, रेसिप पैस्ट तो पुट, इसको हम पहले जड़ा करकरा आते हैं, जीरे को साबग गरम मसाला, और मैं इसको एक मिनिट के लिए के लिए से हटा देते हूं, पैस्ट में क्या-क्या चीजे हैं जी, अदरक लैसन और हरी मिर्चे हैं, पहले हमने यहां काजू पीस लिये थे, अभी पीस हैं, इसी में निकाल देते हैं, काजू का यह पाउडर है, काजू इस्तमाल नहीं करने हैं, महिंगे लगते हैं, बदाम कर दीजे, क्लेन बाले मैंने काजू लिये थे, जो रोस्टेड बाले होते हैं, वो थोड़े खारे होते हैं, सॉल्टी होते हैं, ठीक है, वाटेवर यू वांन तो यूज, यह हो गया, अब इसका चूला बंद कर देते हैं, और इसको जड़ा एक दफ़ा मिक्स कर देते हैं, सारी आपकी यहां दूद में हो रही है कुछ कह रहे हैं कौन? जैनब है इसलामाबाद से, हलो असलाम आलेकरम, how are you Zainak? I'm good, thank you, वालेकुम असलाम, सुनाये My daughters are your big fans, दोनो बेटिया मेरी आपका शोग से रहती है and the eldest one has made your chocolate cake so many times बलके वो कॉलेज में भी दिलेके गई थी fun fair में, cupcakes and chocolate cake बनाया था it was such a big hit, बहुत सबने पसंद किया and they really like your show a lot Thank you, बहुत शुक्रिया, thank you so much अच्छा, और अभी, I would like to answer your question as well vegetable की रेसिटी में, vegetable chao में, vegetable fried rice भिंजी की करी है, उसके लावा पालक पनीर है and zucchini curry, note कर दिया है, thank you बहुत शुक्रिया, thank you, बहुत शुक्रिया, thank you I'll have it, okay, I'll have it अच्छा जी, हरी मिर्चे हम डाल देंगे अधरक और लेसन तो, मेरे हलपर ने था चोटा-चोटा काट लिया है but still, अगर आप पीसना चाहे, साथ में डालके सब कुछ पीस लिजेगा और हम प्याज करेंगे, लेकिन प्याज इसमें फिट नहीं आएगी ता I'm going to do the प्याज in the blender लेटर लेटर ने ठीक है अधरक लसन हरी मिर्चे यह हो गया, यह को डाल देते हैं इसकी के अंदर अभी मैंने चूला बंद रखाया, okay, because I want to do the प्याज also इसके साथ, वरना यह करब मसाला, जीरा वगेरा, सब कुछ जल जाएगा यह हो गया, तब दो या तीन बड़े प्याज लीजेगा उसको डाल दीजेगा in your blender or food processor और बड़ा अगर grinder हो तो उसमें और we need to add little bit of water, थोड़ा सा पानी मसाला TV की संडे को कुकिंग क्लास हो रही है, पीसी में आपने देखा होगा प्रोमो भी चल रहा है, तो अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं मज़दार सी रेसिपी जरूर आएगा, you have to register yourself, ठीक है पानी पहुत जादा नहीं डाल दीजेगा, अब हम इसका चूला, अच्छा, इसको हम बंद कर देते हैं, सब्जियां हमारी हैं वो हो गई है, we want कैसी तरह रहें, दूद काफी अंदर अब्जॉब हो गया है, सब्जियां गल गई हैं, we don't want के सब्जियां ब्जूब हो गया बिल्कुल ही मशी हो जाएं, ये याद रखिएगा प्लीज, वाउच 365 की कूपन बुक्स किस को जीतने हैं, बहुत अच्छे इसमें ऑफर्स है, buy one get one free coupons है, पुरा साल वालिज हैं, और इसमें travel का भी option है, salon, spas, healthcare facilities, खाना, पीना, सब कुछ, सोचें buy one get one free, तो जल्दी जल सब्सक्राइशन और हरी मिर्चों का पेस्ट हम बना चुके हैं, ये वाली रेसिपी जो है, इसमें हमेशा ये पेस्टी होता है, पूरा मसाला सारा ground होता है, याद व्याद नजर नहीं आना चाहिए, अब इसको आपने अच्छी तरहां पकाना है, प्यास का पानी भी सुका तो उनके लिए ये सारे रेसिपीज हैं, वैसे भी अगर हम खाते भी हो, तो हमें अटलीस्ट हथे में दो दफा, तीन दफा सब्सक्राइशन भी तो खानी चाहिए, कि नहीं, बहुत थोड़ा सा में पानी डालूंगी, एंड लेड दिस कोक ठीक है, अच्छा आप हमने क्य प्यास को ब्लेंड कर दीजिए, आपीस लीजिए, बहुत थोड़ा सा पानी डालिएगा, और फिर यहां आपने घी या मखन गरम किया, उसमें आपने साबुद गरम मसाला डाला, जीडा डाला, और ये हरी मिर्चों का अध्रक लेसन का पेस्ट और प्यास का पेस्ट डाल क इसमें पाइनापल्स डालेंगे, काजू डालेंगे, हराधनिया और ग्रेप्स, अंगूर ठीक है, और क्या था जो रह गया मैं बूल गई, क्रीम है थोड़ा सा और बस, क्रीम जाएगा इनमें और ये दूद भी जाएगा, ठीक है, तो ऐसे करते हम ब्रेक की तरफ चलते है जब तक यहाँ प्यास अच्छी तरह हम गोल्डन तो नहीं होगा, बिकोज इस अपेस्ट, लेकिन इसको हम अच्छा सा भूनते रहेंगे, ठीक है, पानी को एवापरेट करेंगे, फिर आप आएंगे, फिर आपके सामने, हम नेक्स स्टेप करेंगे, वेजेटिबल, नौर परतन में बना रही हूँ, इसी तरह आप इसकी बिर्यानी भी बना सकते हैं, तो चलिए ब्रेक की तरफ चलते हैं, स्टेए ट्यून, कीप वाचिंग फूद डाइरेज, जी, वेलकम बैक, देखिए, ये सूख गया है, जो हमने मसाला बनाया था, अब इसमें हम हल्दी डालेंगे, बहुत फोड़ी सी हल्दी जाएगी, और गरम मसाला पाउडर जाएगा, ठीक है, फिर काजू जो हमने पिसे थे वो जाएंगे, बादाम भी डाल सकते हैं, और क् क्रीम में में डालूँगी, अभी नहीं, दूद चला जाएगा, थोड़ा सा पानी नहीं डाल रही हो, बिल्कुल दूद में ही पकने देंगे इसको, ठीक है, अब जो सबजियां है, पूरी उठा के आप इसमें डाल दीजिए, दूद पानी चीनी, पानी नहीं, दूद चीनी नमक में मैंने सबजियों को पका लिया था, बस, अब, पैनापल जाएंगे, थोड़ से में बचा के रखते हूं, फोर दे टॉप, और ये सब कुछ ऑन दे तॉप, धनिया थोड़ा सा अंदर, on the fire, and cream, and this is done, इसका आप चूला बंद करते है, वस, just mix the cream in, पकाना नहीं है कृम डालने के बार, कभी कभार ऐसे भी बनाएं, पूरा मने दूद में बनाया है, जर्दा भी पानी नहीं है चामिल किया है, देखा, आपने, this is ready, it's ready to serve, आप बना के रख दीजेगा, और cream बस अब मैं क्या करूंगी चिए लोग पनीर अंदर दफेंक प्रां क कडा घालते हैं मैं थोड़े से क्यूब अंदर डाल दुंगे जैन्ली सको मिक्स करें फोड़ी सक्यूल्य रखते है Congressman ज़र फिन क$20, necess även को दो 9 यह से हैं जो क्यूप रगते हैं कुछ चाहेगा जब मैं डेकोरेट इसको करोंगी, everything will go on top. जो चीजें आपने अंदर डाली हैं, उसी से आप चीजें खानों को डेकोरेट करें, don't try to add extra दूसरी सबजीयां. कभी कभार सर्व इन स्माल उतेंसल्स अलसो. ठीक है, ये बहुत अच्छी एक साइड़ दिश बनती है, इस्पेशली अगर आपके घर को मेहमान आ रहे हैं, जो वेजटेरियन कुछ खाना चाह रहे हैं, so this is something different. जरूर ट्राय करियेगा, और सर्व करियेगा, कभी कभार कुछ मुक्तलिफ सा भी हमेशा, आप ट्राय किया करें, ठीक है, मेरे सारी मीठों की रेसिपीस तो मझे पता, आप लोग सब कर ट्राय करते हैं, पनीर यह और पनीर देर, पैनापल्स, ये मीठा नहीं होगा, ये फिकर नहीं करियेगा, इस सपोस्ट तो भी तूछ थोड़ा सा, और, ग्रेपस, अभी ग्रेपस सीजन में है, बना लीजेगा ये रेसिपी, और क्या था, वी बित फ्दन ये रेसिपी रेसिपी रेडी हो गई, आप लोगों को समझ आया होगा, एक बार में इसको री-कैप कर दूँ, सबसे पहले आपने सबजियां लेनी है, सबजियां टोटल तीन कप, चार कप होनी चाहिए, ठीक है, एक कप अगर मटर ले रहे हैं, तो दूसरी सबजियां मैंने क्या-क्या ली थी, जुकीनी, गोबी, यानि फूल गोबी, कॉलिफला ठीक है, और आलू, और छोटी-छोटी बिल्कुल काटियेगा जल्दी पक जाएंगे, एक पैन में डाल दीजेगा गोबी, जुकीनी और आलू, और फिर उसको एक कप, डेड़ कप दूड डालके चुटकी भर नमक और चीनी के साथ पकाने के लिए छोड़ दीजेगा, धक दीजेगा वाद 10 मिनिट में हो जाएगा, फिर आपने मतर और घाजर और शिमला मिर्च उसमें डाला उसको भी इसके भाप में पकने दिया, फिर आपने चूला बन कर दिया, दूसरे पैन में आपने घी या अखन गरम किया उसमें आपने साबुद जीरा डाला, फिर आपने साबुत गरम मसाला डाला जिसमें तेज़ पत्ता था यानि बेलीफ, दारचीनी, लॉंग, छोटी हरी, लाइची ये सब कुछ गया ठीक है जी ये हो गया, आपने उसको सौटे किया, फिर आपने उसके अंदर पीस के अधरक लैसन, ताजा वाला हाँ, पेस नहीं, अधरक लैसन और हरी मिर्चों का पेस डाल दिया, काजू पीस के आपने डाल दिये, प्लेन वाले, उसके इलावा दो से तीन बड़े प्याज पहत थोड़ा सा पानी डाल के भ्लेंडर में ब्लेंड करके वह भी आपने डाल दिया, उसी से ये ग्रेवी बनती है ठीक है, प्यास से, और प्यास को डालने के बाद बहुत थोड़ा सा पानी डाल के खूब उसको सुका दीजेगा, तो तो प्रदी कि यह बंसे तरह पर शब्राब्राइब शबशी जिए जब अक्रवर पाउडर निदी जादा है और धन्या इसमें गया था पैनाप्ल था और अमने इसमें पनीर डाला था ठीक है और मसालों में सिर्फ थोड़ा सा गरम असाला पावडर रहल दिसा अधा नी डाल आप चख लीजिएगा अगर आपको यह मीठा लगे तो पाइनापल वगएरा नहीं डालिएगा लेकिन मुझे कपी कबार वेजटेबल नौरतन इस तरह का जो कोर्मा टाइप होता है इस तरह अच्छा लगता है सो डेफिनिट्ली ट्राइट आउट एक होम क्विक बोनलेस चिकन की रेसिपी जो है ना उसके लिए मेरे पास यहां बोनलेस चिकन है ठीक है और उसको आपने सिर्फ मैरिनेट करके थोड़ी दर के लिए छोड़ देना है जिसमें अधरक लेसन है नमक है और यह देखें थोड अधरक लैसन नमक लेमन जूस और यह गरम मसाला पाउडर और लाल मिर्चों इस लाल मिर्चों का पाउडर ले लिया मैंने और यह घरम मसाला ठीक है अब इसको मैरिनेट करके जोड़ी दर के लिए छोड़ देंगे और हम एक ब्रेक ले लेंगे, हम ब्रेक लेंगे, क्लीन अप करेंगे, यहां से यह सब कुछ हटाएंगे और तब तक चिकन को भी मैरिनेशन का टाइम मिल जाएगा और फिर जब हम ब्रेक से वापस आएंगे, तो किस तरह हम यह मज़दार सी क्विक बोनलेस चिकन बनाएंगे, आप देखते रही हमारा शोर फूद डाइरी जोनली ऑन मसाला टीवी जी वेलकम बैक, मैंने यहां बोनलेस चिकन है, आदा किलो उसको मैरिनेट करके रख दिया था लाल मिर्चों का पाउडर, घरम मसाला पाउडर, लेमन जूस, नमक और अधरक लेसन के पेस्ट के साथ, और थोड़ी दिर आप छोड़ दीजेगा फिर आप एक दो चमच घी गरम कर लीजेगा और उसमें इस चिकन को पका लीजेगा, ठीक है, यह एक तरफ होता रहेगा, जब तक हम दूसरी चीजें शुरू कर देते हैं, नाव दादे इंग्रीडियंस, लाट्स अधर इंग्रीडियंस, अच्छा, अब मैं घी ले ले ल गी के साथ इसको अची तरह मिक्स करिएगा, चिकन को आप पकने दीजेगा, इसका मॉइस्टर फूरा सूख जाए ठीक है, अच्छा, इसमें अब हम क्या करेंगे, अब मुझे घी पिगल जाए, तो एक बड़ी प्याज है, फाइनली चॉप, उसको आप हलका सा सौते कर द है, पहले हमें इसको सौटे करना है, यहां भी चिकन को गुमाते रहेगा, नीचे लगने जाए, फ्राइंग पैन में कर लें, स्वास पैन में कर लें, किसी और बरतन में कर लें, ब्लेंडर यहां रेडी है, जैसे ही प्यास टमाटर वगरा हो जाएंगे, अत्रक लेसन वग पालने के लिए, ग्रीन चिली चतनी जो बेक पालर की है, और यहां आपको बेक पालर के प्रड़क्स नजर आ रहें, टमैटो केचप है, चिली गालिक सॉस है, चाइनीज रियल एग नूदल्स है, स्पगेटी है, चाट मसाला है, बिग अल्बो मैकरोनी है, शेल मैकरोनी है अल्बो मैकरोनी जो होल वीड पास्टा से बनाई गई है, रेट चिली है, सिर्का है, सोया सॉस, ग्रीन चिली चतनी और आइस क्रीम सिरप है, जामे मश्रिक है, आप भी घर लाइएगा, इस्तमाल करिएगा, इस आरे प्रड़क्स मैं यूज कर चुकी हूँ, कितनी सारी च प्याज है, सीरा है, हरी मिर्चे हैं, और टमाटर है, ठीक है, समझ आ गया, I hope आप ये वेजटेबल की डिश भी ट्राइ करेंगे, इसमें, जो भी आपको सब्जियां डालनी होगा, आप डाल सकते हैं, मक्काई डालें, आप तीन रंगी शिमला मिर्च मिलती है, वो डालें, कुछ भी, anything you like, सीजन की जो सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, वो खाएं, उनसे चीज़ें बनाएं, हो सके तो सीजनल फ्रूट्स और वेजटेबल्स को पिकल कर दें, जैम बना दें, चट्नियां बना दें, ताके पूरा साल चले, तुमाटर सस्के हो, तो केचप बना दें, टुमेटो पेस्ट बना दें, टुमेटो की चट्नी बना के रखें, कुछ नहीं हो घर में कभी दालचावाल है हो, सिर्फ सबजी होता है, उसके साथ अचार चट्नीयां भा सकते हैं, कुछ लोगों के मिल्स तो अचार चट्नी व अब हम इसमें अधरक और लेसन शामिल कर देंगे, जो कि है चॉप किया हुआ, चॉप किया हुए कि अपनी खुश्बू, टेस्ट, फ्लेवर, टेक्स्च्चर, ट्राय करके देखिए का, इसको हम थोड़ा साथे करते हैं, फिर इसमें हम डालते हैं, जीरा, और हरी मिर्चें, और टमाटर, बेशक बड़ा बड़ा भी आपने सब कुछ काटा हो, everything is going to be anyways blended, चिकन वहां, पक रहा है, अब हमें क्या करना है, हमें इसमें, हल्दी पावडर डालना है, बहुत थोड़ा सा हल्दी पावडर इसमें जाएगा, तरमरेक यानिके, और यलाइची पावडर इस पावडर है, चोटी हरी लाइची का पावडर है, वही मसाले हैं, अलग-अलग तरीकों से बस पकाएंगे, तो कितना अच्छा टेस्ट आएगा, हम, जी, शेफ कुक वेर में हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सारे बरतंज जो हमारे शोज पे, पाइनियर ओफ फ्रेशर कुकर इन पाकिस्तान, और फूड ग्रेट मटीरिल से इनका ये पूरा कुक वेर तयार किया जाता है, अच्छा, अब मुझे क्या करना है, मुझे इसमें नम मेंबर हमने चिकन को मैरिनेट किया था, तब भी हमने नमक लाल मिर्चों का पाउडर और गरम मसाला डाला था, फिर भी थोड़ा सा और भी जाएगा, और आप इस स्टेच पे डालेंगे, इसको थोड़ा सा पानी डालके, फून लीजेगा इन मसालों को और फिर जाएगा हमारे ब्लेंडर में, वैसे करें हम रेसिपी रीकाप की तरफ चलते हैं, जैसे ही हम यह ब्लेंड कर देंगे, आप लोग ब्रेक्स में आएगे, यह ब्लेंड किया हूआ होगा, और चिकन भी हमारा साथ-साथ पक रहा है यहाँ, उसी के पानी में देखे, मैंने कुछ नही टाला है, ठीक है? स्टे त्यून, कीप वाचिंग, फूद डाइरी जोनली और मसाला तीवी कोईक बोनलेस चिकन अच्जा, चिकन बोनलेस 500 ग्रैम, मैरीनेशन के लिए अच्जा, अधरक लैसन का पेस्ट, दो चाह के चमचे, नमक, देड़ चाह के चमचा, विसागर मसाला तीजा के चमचा, पिसी लाल मिर्च आता चाह के चमचा, लीमू का रस, तीन से चार खाने क चमचे, मजीद अच्जा, चॉप्ट प्यास एक अदद, चॉप्ट टिमाटर एक अदद, चॉप्ट अधरक एग इंच का ट्रकुड़ा, अधरक लैसन का पेस्ट, देड़ चाह के चमचा, चॉप्ट हरी मिर्च दो अदद, चॉप्ट हरा धनिया, चार खाने के चमचे, श पर तेल गर्म करके जीरा और इलाइची फ्राइए कर लें, साथी प्यास अधरक लैसन का पेस्ट और नमक डाल कर सौते करें, उसके बाद हरी मिर्चे अधरक और शिमला मिर्च शामिल करके दूसे तीन मिनट पका लें, अब इनमे टेमाटर और काजू डाल कर मजीद 5-7 मि ब्रेंट करके पेस्ट बना लें, उसके बाद घी गर्म करके पेस्ट को पकाएं, अब इसमें फिसी लाल मिर्च गर्म मसाला और गर्म पानी शामिल करके 12-15 मिनट उबालें, इसी दौरान पैन में तेल गर्म करके मैरिनेट की हुई चिकन सौते करें, फिर घी डाल कर टोस् चिकन के टुकडों को मसाले में मिक्स करके उपर से काली मिर्च गर्म मसाला और मेथी पाउडर छुड़कें और दूस्से तीन मिनट पका लें, आखिर में हरे धनिये से गानिश करके सर्फ करें पेस्ट के लिए, चौप्ट प्यास तीन अदद, हरी मिर्च छे अदद, चौप्ट अदरक एक इंच का टुकुड़ा, चौप्ट लैसन छे जवे, खल्दी आदा चाहका चमचा, गर्म मसाला आदा चाहका चमचा, तरकी, पैन में तबाम सबसियां डाल कर आदा दूद शा पर बाकी बचा दूद, पकी सबसी और पाइनपल क्यूब्स डाल कर अच्छी तरह मिक्स करें और उबाल लें, अब आदा हरा धनिया और कौटेच चीज क्यूब्स शामल कर दें, उसके बाद नमक और चीनी डाल कर मजीद 4 मिनट पकाएं, और चूला बन करके क्रीम शामल क करें, आखर में हरे धनिया से गानिश कर लें, पकी सबस्टा करें, अच्छी तरह मिक्स क्यानी जाता है। लाल मिर्च आदा चाह का चमचा, लीमू का रस तीन से चार खाने की चमचे, मजीद अज़सा, चॉप्ट प्यास एक अदद, चॉप्ट टिमाटर एक अदद, चॉप्ट अद्रक एग इंच का टुकुड़ा, अद्रक लैसन का पेस्ट, डेड़ चाह का चमचा, चॉप्ट ठ अधरी मिर्च दो अदद, चॉप्ट ठरा धनिया, चार खाने की चमचे, शिम्ला मिर्च स्लाइस एक अदद, तिल का तिल दो से तीन खाने की चमचे, जीरा डिड़ चाह का चमचा, पिसी लाईची दो अदद, नमक एक चाह का चमचा, काजू दसे बारा अदद, पिसी ला पर दुबारा इस पैन में डाल के इसको इस तरह हमने पकाया जब तक तेल उपर नहीं आ गया ठीक है समझागी कितने अच्छी ग्रेवी हो गई है अब ग्रीन चिली चटनी के फ्यू ड्रॉप्स इसमें जाएंगे बहुती मज़दार सी यह रेसिपी बनती है ट्राय जरूर क करिएगा बेक पालर का हमने इस्तमाल किया है इसमें अब हम डालेंगे शिम्ला मिर्च स्लाइसेज में कटी हुई और यह जो पूरी चिकन पकाई थी अमने अलग से वह भी चली जाएगी कि कि इसको आप मिक्स कर दीजिए शुम्ला मिर्च को आप उजादा पकाना नहीं है अच्छा अब क्या क्या जाएगा इसमें यह है कसूरी मेथी यह मेरे घर की चोटी मेथी ती जिसको मैंने ट्राय कर दिया थावन में और देखें इसका रंग देखें और आप रेडी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आएंगे रेजिस्टर करवाई अपने आपको अपने अभी तक नहीं किया है तो और सीखिये हमसे मुनफरेद डिफरेंसी रेसिपीज और लॉंच है टी है सब कुछ है होल डे वित अस अच्छाइना आइडिया चलिये अच्छाइट इस दान अब आपको इसको सर्फ कर देना है आपको मुबारक हो आपको जल कॉंट्रैक किया जाएगा और आप तक आपकी किफ पहुंचा दी जाएगी अब किसी भी चीज से आप डेकोरेट कर दीजे नॉट नेसेसरी कि हमेशा धनिया ही हो काजू यह रहन दैर ठीक है आज चोटे से दो बरतनों में मैंने आपको यह दोनों रेसिपी सिखाई है रात में साड़े दस से साड़े ग्यारा शूर रिपीट होता है तब देख दीजेगा अगर आपने अभी कुछ भी में साउट कर दिया हो तब दीजे मुझे और टीम पूर डाइरीस को इजाज़ जाते जाते याद रहें के मसाला है तुकाने में हैं मज़ा खुदा आफिस